हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे CTET july 2024 का जो एग्जाम अभी-अभी आपका हुआ है उसमें आपके नंबर बढ़ सकते हैं या नहीं बढ़ सकते। जो आप आंसर की चेक कर रहे हैं, अलग-अलग जगहों से आप जो है अपने क्वेश्चंस मैच कर रहे हैं, जो आप पेपर दे के आए हैं उसकी आंसर की आपने अलग-अलग, क्योंकि अभी ऑफिशियल आंसर की तो CTET की आई नहीं है, तो अभी आप अनऑफिशियली अलग-अलग यूट्यूब से या किसी से भी आप जो है आ, मैच कर रहे हैं, उसमें आपके नंबर डिफरेंट डिफरेंट आपको देखने को मिल रहे होंगे। किसी से मैच करके आपके जो है अलग नंबर आ रहे होंगे, किसी दूसरे से आप मैच कर रहे होंगे तो आपके दो चार नंबर कम हो रहे होंगे या फिर किसी से दो चार नंबर आपके बढ़ रहे होंगे। तो यहाँ पर इस तरह का डिफरेंस आपको क्यों देखने को मिल रहा है और जो आपकी ऑफिशियल CTET की आंसर की आएगी उसमें कितना डिफरेंस आपको देखने को मिल सकता है। अभी जो आपके नंबर आ रहे हैं उससे आपके नंबर बढ़ जाएंगे या फिर आपके नंबर घट जाएंगे, और अगर बढ़े तो कितने नंबर बढ़ सकते हैं और घटे तो कितने नंबर घट सकते हैं, वो सारी बातें आज की इस वीडियो में बात करेंगे। उसके अलावा एक और चीज़ है, वो ये है कि आपका जो आंसर की होती है और आंसर की आने के बाद आपका रिजल्ट आता है फिर कुछ दिन के बाद में, तो कई बार ऐसा भी होता है कि आपका आंसर की में अलग नंबर आ रहे होते हैं आंसर की के हिसाब से और रिजल्ट में आपके नंबर बढ़ भी सकते हैं घट भी सकते हैं। तो कितना नंबर का डिफरेंस आपको देखने को मिल सकता है। जो लोग जो है बिल्कुल बॉर्डर लाइन पे बैठे हैं उनके दिमाग में ज्यादा डाउट रहता है। अगर बहुत अच्छे नंबर है आपके, मान लीजिए आंसर की में आपके सौ आ रहे हैं, एक सौ दस आ रहे हैं, एक सौ बीस आ रहे हैं, तो फिर तो आपको डरने की जरूरत नहीं है। अगर दो चार नंबर का हेर फेर होता भी है तो कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा। लेकिन अगर जो बच्चे बिल्कुल नाइन्टी पे या नाइन्टी वन पे बैठे हैं, एट्टी नाइन पे, एट्टी एट पे बैठे हैं, या आप जो है इसी प्रकार से ओबीसी वाले हैं जो बयासी, इक्यासी, अस्सी पे बैठे हैं, सेवेंटी एट पे बैठे हैं, तो उनको जो है इन चीज़ों में ज़्यादा सोचना पड़ता है कि क्या नंबर घटेंगे या बढ़ेंगे। तो चलिए आज की इस वीडियो में बात करेंगे। उसके अलावा आपका ऑफिशियल आंसर की आपको आपको कब तक देखने को मिल सकती है, उसके बाद में आप किन आ, किस तरह से चैलेंज कर सकते हैं। आपके अगर कुछ प्रश्न आपको डाउट वाले लगते हैं, कुछ नंबर ऐसे होते हैं जो कॉमन नंबर मिलते हैं जो आपके आंसर की आने में जो आप चैलेंज करते हैं जब क्वेश्चंस को, तो उसमें आपको नंबर मिलते हैं। वो सारी बातें एक एक करके आज की इस वीडियो में बात करूंगा और रिजल्ट आपका कब तक आ जाएगा उसकी भी बात करेंगे। जितने नए स्टूडेंट हैं वीडियो को देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि CTET की नई क्लासेस भी हम स्टार्ट कर रहे हैं अब, और पूरी प्रिपरेशन आपकी चलेगी, कंप्लीट चीजें आपको मिलेंगी यहाँ पर, सारी तैयारी, सारी क्लासेस, बेस्ट नंबर वन जबरदस्त क्लासेस आपको मिलने वाली हैं। तो जितने भी नए स्टूडेंट हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली सारी क्लासेस और वीडियोस मिलती रहें आपको, ठीक है। देखिए मैं आपको यहाँ पर जो है एक एक डाउट की बात करेंगे और सारी चीज़ों की बात करेंगे। हाँ देखो, सबसे पहले तो मैं आपको यही बता देता हूं कि आपका जो आंसर की है या जो आपका रिजल्ट है उसकी क्या आने की उम्मीद है। ऑफिशियल आंसर की दो बार आती है आपकी। एक तो पहले आपकी आंसर की आएगी, फिर आपको एक मौका दिया जाता है कि जो क्वेश्चंस पे आपको डाउट लग रहा है कि आंसर की में अगर कोई क्वेश्चन का आंसर गलत आपको लग रहा है तो आप उस पर चैलेंज कर सकते हैं और उसमें जो है उसकी फीस लगती है, हालांकि चैलेंज करने के लिए भी। तो उसमें आप उनको जो है याचिका डाल सकते हैं कि ये वाला आंसर जो है आपने गलत दिया है भाई, हमारे नंबर बढ़ने चाहिए या इस आंसर का चेंज करो। तो एक तो आंसर की आती है, ये आपकी जो है एक हफ्ते के आसपास ये डिक्लेयर होती है, कई बार जो है दस दिन भी लग जाते हैं, थोड़ा बहुत दो चार दिन का अंतर रहता है। लेकिन उसके बाद फिर जो है आपको तीन दिन का टाइम मिलता है इसमें। आप इसमें जो है आपको ओएमआर शीट भी आती है आपके साथ में और आपकी आंसर की भी दोनों साथ में आती है। तो आप अपनी ओएमआर शीट भी डाउनलोड कर सकते हैं वेबसाइट से। वो मैं आपको वीडियो बना करके जिस दिन भी रिलीज होगी आपकी ओएमआर शीट, मैं आपको तुरंत वीडियो के माध्यम से खबर दे दूंगा। इसलिए आप चैनल के सब्सक्राइब के साथ में बेल आइकन जरूर दबा के रखा करो ताकि नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो उसमें आप मैच कर पाएंगे अपनी ऑफिशियल आंसर की से कि मैंने कौन से गोले भरे हैं और आंसर में क्या है आपके। तो अगर आपको कोई डाउट लगता है तो तीन दिन मिलते हैं आपको, तीन दिन के अंदर आप चैलेंज कर सकते हैं। उसके बाद में फिर दो तीन दिन के बाद जो है आपका फाइनल आंसर की आ जाती है। उसके बाद में आप जो है कोई चेंज नहीं कर सकते, कोई भी आप उस पर जो है याचिका या चैलेंज नहीं कर सकते। तो अगर मैं आपको आंसर की बताऊं तो अभी आपका जो है तीन चार दिन के अंदर अंदर आपको आंसर की देखने को मिल जाएगी। उसके अलावा जो फाइनल आंसर की होगी आपकी, यानी कि जो आप चैलेंज करेंगे उसके बाद जो फाइनल आंसर की आएगी उसमें लग जाते हैं बारह तेरह दिन। तो अगर आपका एग्जाम हुआ है सात जुलाई को, तो यूं मान के चलो आप सात जुलाई से हम मान के चलें तो बीस जुलाई के आसपास जो है, बीस जुलाई के आसपास मान के चलो आप जो आपकी फाइनल वाली आंसर की रहेगी वो बीस जुलाई के आसपास आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। और उसके बाद में रिजल्ट जो देखने को मिलेगा आपका, उसके एक हफ्ता बाद या आपके दस दिन बाद आपको, यानी कि लास्ट जुलाई को आपका, जुलाई के लास्ट में आपको जो है यहाँ पर आ, आपको जो है आ, अपना रिजल्ट भी आपको देखने को मिल जाएगा जो आपके डिजी लोकर पे आता है। तो सबसे पहले तो आपको डिजी लॉकर पे नहीं मिलेगा, सिर्फ आप जो है वेबसाइट पे ही अपना रिजल्ट देख पाएंगे। डिजी लॉकर पे जो है मार्कशीट कुछ दिन के बाद आती है, काफ़ी दिन के बाद आपकी अपलोड की जाती है, तो तब आप जो है उस पर देख पाएंगे सर्टिफिकेट के रूप में। अब यहाँ पे बात करें तो कितने नंबरों का हेरफेर रहता है और कितने नंबर आपके बढ़ सकते हैं, एक एक करके मैं इन पे बातें करता हूँ। देखो, अब अगर अभी की हम बात करें, एक तो आप अनऑफिशियली जो आप यूट्यूब से देख रहे हैं ना, यूट्यूब वाली आंसर की जो आप देख रहे हैं सभी से, चाहे कहीं से भी आप देख रहे हो, यूट्यूब वाली आंसर की से अगर आप देख रहे हैं तो इसमें क्या होता है भाई आपका, इसमें दिक्कत ये होती है कि जो लोग आपको आंसर की बता रहे हैं वो कोई सीबीएसई के लोग तो है नहीं कि उनके पास में असली आंसर की होगी, वो बताते हैं अपने अंदाजे से। अब उनको जितनी नॉलेज होती है या जितनी चीज़ें उनको मिलती हैं उसके हिसाब से आप आंसर की उन आपको बता दी जाती है, लेकिन उसमें गलती होती ही है। हर बार ऐसा हुआ है कि कुछ ना कुछ चेंज आपको मिलता ही मिलता है, और छोटा मोटा नहीं, काफ़ी बड़ा चेंज मिलता है। पिछले साल तो काफ़ी बड़ा चेंज मिला है। ऐसा भी हो सकता है कि अगर यूट्यूब वाले आंसर की से आपके अस्सी नंबर आ रहे हैं, हो सकता है ऑफिशियल आंसर की में आपके नब्बे नंबर आ जाएं, और हो सकता है आपके पिचानवे नंबर भी आ जाएं। इतना बड़ा भी फेरबदल हो सकता है, क्योंकि हर सब्जेक्ट में अब तीस में से तीस नंबर तो वो खुद भी सही नहीं कर सकते जो आपको आंसर की बता रहे हैं। मैं किसी की बुराई नहीं कर रहा हूँ, ये नेचुरल बात है आपकी, ये नेचुरली चीज़ होती है आपकी। कोई भी आपको परफेक्टली हंड्रेड परसेंट सही आंसर की अपनी तरफ से नहीं बता सकता, ये बात तो पक्की है आपकी, ये आप मान के चलो। तो किसी भी, चाहे आप कहीं से भी जो मैच कर रहे हैं वीडियोस के माध्यम से आप अपने आंसर की, तो वो हंड्रेड परसेंट परफेक्ट नहीं है, ये बात आपको मान लेनी है।
तो इसमें से और ये भी हो सकता है कि हो सकता है आपके नंबर घट भी सकते हैं इससे, क्योंकि वो जो आपको आंसर बता रहे होंगे, हो सकता है आपने भी उसी प्रकार का आंसर अपने मार्कशीट में लगा के आ गए हो, वहाँ पे आपको सही लग रहा होगा, लेकिन सीबीएसई जो है ऑफिशियल आंसर की में उसका आंसर कुछ और ही दे दे, तो उन वो तो बिल्कुल अपना सटीक देंगे, तो आपके आंसर घट भी सकते हैं। तो यहाँ पे तो इसका कोई भी जो है सटीक चीज मान ही नहीं सकते, मतलब अभी आप जो है अंदाजा नहीं लगा सकते कि आपके नंबर जो है जो दिख रहे हैं वही रहेंगे, उसमें आपका कोई नहीं है। लेकिन मैं मैक्स अगर आपको चीज बताऊँ तो आपके नंबर जो है बढ़ सकते हैं और कई बार जो है कुछ बच्चों के घट भी सकते हैं। मैं दोनों में से कुछ भी नहीं कहूंगा, क्योंकि यहाँ पे यूट्यूब वाली आंसर की से आपके नंबर चेंज होने हैं, ये तो हंड्रेड परसेंट बात है। जब आपकी ऑफिशियल आंसर की आ जाएगी उसकी बात करते हैं। अब ऑफिशियल आंसर की के बाद आपके कितने नंबर बढ़ सकते हैं उसकी बात करेंगे। तो जब आपकी ऑफिशियल आंसर की आ जाएगी और उस पर आप जो है चैलेंज करते हैं, है ना, कि ये वाले नंबर जो है हमारे आपने प्रश्न का आंसर गलत दिया है, इसको बदलना चाहिए। तो कुछ प्रश्न तो ऐसे होते हैं जिसका वाकई में उन्होंने गलत आंसर दिया होता है, तो उसमें आपके नंबर बढ़ जाते हैं। वो दो नंबर दो क्वेश्चन भी हो सकते हैं पूरे CTET में, चार भी हो सकते हैं, पांच भी हो सकते हैं, छह भी हो सकते हैं। कई सारे बच्चों के जो है चार चार पांच पांच क्वेश्चन बढ़ के आए थे, मतलब वो फेल हो रहे थे आंसर की के हिसाब से, लेकिन रिजल्ट में वो पास हो गए थे। तो ऐसा पिछली बार भी हुआ है। तो मैक्सिमम अगर नंबर की बात करें तो पांच नंबर तक आपको जो है बढ़ जाता है नंबर आपके, कितने, लगभग पांच नंबर तक आपका रहता है। कुछ प्रश्न ऐसे होते हैं जिसके एक से ज्यादा उत्तर होते हैं या फिर एक भी सही नहीं होता, चारों ऑप्शन आपके गलत होते हैं, उसका मिलता है आपको कॉमन कॉमन नंबर, यानी कि चाहे आपने वो आंसर गलत दिया हो, चाहे आपने वो आंसर सही दिया हो, आपको नंबर मिलेगा, वो सबको ही मिलता है। चैलेंज कोई भी करे नंबर सबको मिलता है। तो उसमें भी आपके जो है दो तीन नंबर बढ़ने की संभावना हो जाती है, लेकिन मैं टोटल बता रहा हूं तो टोटल में आपके ज्यादा फर्क नहीं पड़ता, पांच नंबर से ज्यादा का फर्क पड़ता नहीं है। वो कोई लक्की पर्सन हो जिसका घूम जाए सर्कल तो उसके पांच से ऊपर नंबर बढ़ सकते हैं, वरना इससे ज्यादा का आपको नहीं मिलेगा। तो आपके जो रिजल्ट में आएगा, आंसर की से रिजल्ट जब आता है आपका, तो चार पांच नंबर बढ़ने की उम्मीद होती है कि इतना आपका जो है बढ़ सकते हैं, लेकिन कुछ बच्चों के घटते भी हैं। तो यही उम्मीद मत रखना कि हमारे नंबर बढ़ेंगे ही बढ़ेंगे, आपके घट भी सकते हैं। और इतना तो आपको खुद को जो है अंदाजा हो जाता है, अगर आप जो है आ, खुद पेपर दे के आए हैं और इतनी नॉलेज आपको होती है कि वहां पे हमारे से गलती हो जाती है और घर आके देखते हैं तो हमें पता होता है कि इस वाले का आंसर ये था, वहां पे हमने जल्दबाजी में गलत लगा दिया। तो वो आपको खुद भी पता होता है। बहुत सारे प्रश्न तो ऐसे ही होते हैं, दस से बीस प्रश्न तो ऐसे ही होते हैं जो आपको पता होता है कि मेरी गलती से गलत हुए हैं, लेकिन इसका आंसर कुछ और ही है, घर पे जब आके सॉल्व करोगे तो उसका आंसर अलग ही निकलेगा। तो इतना आपको खुद भी पता होता है। तो यहाँ पे मैं आपसे यही कहूंगा कि नंबर वाला खेल तो इतना ही है आपका, पांच नंबर तक का खेल होता है, इससे ज्यादा का होता नहीं है, चाहे आप किसी भी कैटेगरी में हो, ठीक है, दोनों ही तरीके से आपको फर्क पड़ जाएगा। बाकी आपको ये पता ही है कि जनरल वाले जो पास होते हैं वो आपके नब्बे नंबर पे पास हो जाते हैं, है ना, और ओबीसी या एससी एसटी जितने भी अदर्स हैं आपके, है ना, ये अदर्स वाले कितने पे हो जाएंगे, बयासी पे पास हो जाएंगे, इतना आपको पता है। अब अगर यहाँ पे अगर आपको डाउट लग रहा है कि हमारे जो है बयासी भी नहीं पहुंचने या नब्बे भी नहीं पहुंचने हमारे नंबर, हम फेल हो रहे हैं, तो सीधी बात है अब आपको जो है नेक्स्ट CTET की तैयारी स्टार्ट कर देनी चाहिए, क्योंकि नेक्स्ट प्रिपरेशन आपको अभी से करेंगे तो ही फायदा मिलेगा। अब आपका जो नेक्स्ट CTET है वो आने वाला है कब, मैं आपको बता देता हूँ।
next CTET जो है वो आपका सितंबर में आने वाला है भाई, मतलब सितंबर में आपके फॉर्म आने वाले हैं और एग्जाम जो होगा वो आपका दिसंबर में होगा, 2024 में ही होगा, दिसंबर 2024 में आपका जो है एग्जाम होगा, ये आप मान के चलो। तो अगर आपने अभी से तैयारी नहीं की तो सेम गलती आपकी फिर से होगी। पहले भी आपने हमेशा यही किया है कि 10-15 दिन पहले जागते हैं, एग्जाम का जो है एडमिट कार्ड आने वाला है भैया चलो अब पढ़ लेते हैं, है ना, 10 दिन 5 दिन पहले। ये गलती मैं आपको बार-बार इसीलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये गलती आप हर साल कर रहे हैं, इसीलिए आप फेल हो रहे हैं। क्योंकि CTET अब कमजोर एग्जाम नहीं बचा, कोई छोटा एग्जाम मत समझो इसको, इसको हलवा समझने की भूल करोगे तो आपका हलवा बन जाएगा। ये एग्जाम आपका बहुत अच्छे लेवल का हो चुका है, ये मैं खुद कह रहा हूँ आपसे। ये एग्जाम अब बहुत बड़े लेवल का हो चुका है, इसमें जो कॉन्सेप्ट है वो बहुत घुमा के पूछे जाते हैं, दिमाग की दही कर देगा। ये अगर आपने इसकी प्रैक्टिस नहीं की, कॉन्सेप्ट नहीं समझा, तो आप कभी भी पास नहीं कर पाएंगे। इसको हल्के में लेने की बिल्कुल भी आप जो है कोशिश ना करें। इसमें आपको टाइम देना पड़ेगा अच्छे से और इसमें लंबा टाइम देना पड़ेगा, थोड़ा-थोड़ा करके पढ़ो, बहुत ज़्यादा नहीं। दिन का ये नहीं कह रहा कि छः घंटे पढ़ने हैं, दिन के दो घंटे पढ़ लो, लेकिन आपको डेली ही पढ़ना पड़ेगा कई महीने तक, चार पाँच महीने तक आपको पढ़ना पड़ेगा। धीरे-धीरे आपका कॉन्सेप्ट बनेंगे दिमाग में, आपकी पर्सनैलिटी चेंज होगी कि एक टीचर की पर्सनैलिटी क्या होती है, क्योंकि ये पर्सनैलिटी बेस्ड एग्जाम है, आपका रट्टा मार के कोई पास नहीं हो सकता CTET में। इसमें आपको अपनी थिंकिंग ही बदलनी पड़ेगी, अपनी सोच बदलनी पड़ती है। एक बच्चे के लिए, एक स्कूल के लिए, शिक्षा एजुकेशन सिस्टम के लिए आपको अपनी सोच बदलनी पड़ती है और वो कोई एक दिन में या दस दिन में नहीं बदली जा सकती, चाहे आप कितना भी रट्टा मार लो। उसके लिए आपको टाइम लगता है, तो आपको धीरे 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 तैयारी करनी पड़ेगी। डेली क्लासेस थोड़ी थोड़ी करते रहो, मैं ज़्यादा टाइम नहीं कह रहा, दिन के दो घंटे पढ़ते रहो, आपका एग्जाम निकलेगा। जैसे जैसे एग्जाम पास आएगा टाइमिंग बढ़ाते जाएंगे, तैयारी बढ़ाते जाएंगे। तो इसके लिए हम क्लासेस भी स्टार्ट कर रहे हैं। अब आपकी कल से ही मैं कोशिश करूंगा, कल से जो है आपका, यानी कि कल तारीख क्या है आपकी ग्यारह, तो ग्यारह जुलाई से जो है हम क्लासेस स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। न्यू क्लासेस आपकी स्टार्ट कर देंगे अब नेक्स्ट CTET की, ठीक है। तो जो लोग भी ज्वाइन करना चाहते हैं वो ज्वाइन करो, और मैं आपको गारंटी देता हूं अगर अब से ज्वाइन कर लिया आपने तो CTET तो क्या, CTET का बाप भी निकलेगा। लेकिन अगर आप यही सोचते रहे कि लास्ट में भैया जब CTET का एग्जाम पास आ जाएगा, ये बताओ अगर लास्ट में ही तैयारी करनी है तो इसके बीच में करोगे क्या? आपके यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो या फिर एसएससी की तैयारी कर रहे हो या बड़े बहुत आईपीएस की तैयारी कर रहे हो, क्या किस चीज़ की तैयारी कर रहे हो कि मुझे जो है समय नहीं मिलता सर, मैं लास्ट में ही आऊंगा और अभी जो है मुझे बहुत बड़ा बिजनेस करना है। खाली वेले पड़े रहते हो घर पे पूरे दिन, मुझे सबका पता है, कोई काम धंधा नहीं है, सिर्फ घर के काम होते हैं वो सबके लिए होंगे, वो आज भी हैं कल भी हैं, हमेशा से थे और कल भी रहेंगे। घर के काम सबके लिए होते हैं, चाहे लड़का हो लड़की हो, सबके अलग-अलग तरह के काम होते हैं। तो आपको अपने डेली रूटीन में से ही समय निकालना पड़ेगा। अगर अभी समय नहीं निकाल सकते तो आपको लगता है कि लास्ट के दस दिन में या पंद्रह दिन में आप जो है दिन के बीस घंटे निकाल लोगे? कोई नहीं निकाल सकता। अभी देख लो, अभी पीछे पीछे झांक के देख लो, दो हफ्ते पहले किसी के पास जो है दिन के तीन घंटे निकालने का भी समय नहीं बच रहा था। तो आप कैसे कह सकते हैं कि हम जो है दस दिन में पंद्रह दिन में पढ़ के पास हो जाएंगे? अब आप इंटरव्यूज वगैरह देखते हैं कुछ लोगों के कि हमने जो है पांच दिन में CTET निकाल लिया, हमने सात दिन में, हमने दस दिन में CTET निकाल लिया। भैया ये वो बच्चे हैं जिन्होंने पहली तैयारी कर रखी होती है, पिछले साल की तैयारी होती है, छह महीने तैयारी करी इन्होंने।
ये सिर्फ रिवीजन किया, किया है उन्होंने छह दिन दस दिन, सिर्फ रिवीजन वाला टाइम बताते हैं आपको कि हमने ये तैयारी की है। वो ये कभी नहीं बताएंगे आपको राज की बात कि हमने पीछे भी तैयारी की थी एक साल, वो नहीं बताएंगे आपको। तो ये भ्रम है, धोखा है आप लोगों के साथ में। मैं खुद कह रहा हूँ, जब मैंने आपका चार पांच बार CTET निकाला, उसके बाद में मैंने सीबीएसई के वो डीएसएसबी का एग्जाम निकाला, मैंने सुपर टेट निकाला, मैंने केवीएस निकाला, मैंने मैं जॉब ले चुका हूँ तीन चार बार भाई, सरकारी जॉब ली है मैंने, उसके बाद मैंने छोड़ दी आप लोगों को पढ़ाने के लिए। तो मुझे पता है ना कौन से एग्जाम में कितना समय लगता है। मैं भी नहीं कह रहा आपसे कि दस दिन में आपका CTET निकलेगा, नहीं निकलेगा, क्योंकि नहीं निकलना भाई। मैं सच्चाई बता रहा हूं आपको, सच्चाई को समझना पड़ेगा, कॉन्सेप्ट को सीखना पड़ेगा। जब तक आप थ्योरी पढ़ के नहीं कॉन्सेप्ट को सीखोगे ना, दो हज़ार क्वेश्चंस लगा लेना प्रीवियस पेपर या मॉडल पेपर, मॉक टेस्ट कहीं से भी, पांच हज़ार दस हज़ार क्वेश्चन सॉल्व कर लो, आपका एग्जाम किसी के बाप की बस की बात नहीं है, आपका एग्जाम निकलवा दे। ये भ्रम है आपका, ये भ्रम फैला रखा है दुनिया में, यूट्यूब पे भी सब जगह पे कि पीवाईक्यूज पीवाईक्यूज लगाते रहो, ये प्रैक्टिस में काम चल जाएगा आपका। नहीं, पीवाईक्यूज लगाना बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ये मैं भी कहता हूँ, मैं खुद भी आपको सॉल्व करवाता हूँ, लेकिन कब? पहले कॉन्सेप्ट होना चाहिए, उसके बाद में पीवाईक्यूज होना चाहिए। जब तक आप कॉन्सेप्ट को नहीं समझोगे किसी बात के, तो उसके प्रश्न कैसे सॉल्व कर लोगे, ये तो देखो आप। तो रट्टा मत मारो, जाग जाओ इस भ्रम से। ये माया जाल है दुनिया का, बिजनेस है, एजुकेशन सिस्टम कोई आसान नहीं है, बिजनेस भी है बहुत बड़ा सा। तो इस माया जाल से बाहर निकलो और सच्चाई को देखो। आप खुद समझो कि बिना पढ़े क्या हमारा कोई भी चीज हम कर सकते हैं, क्या कोई कॉन्सेप्ट ऐसा है? कक्षा पांच का एग्जाम पास नहीं कर सकते अगर कक्षा पांच की किताब ना पढ़ी हो, कर लोगे? तो बिना किसी कॉन्सेप्ट के, बिना थ्योरी के, बिना टॉपिक के आप कुछ भी नहीं कर सकते, ये बात आपको समझनी पड़ेगी। और जब आपके जीवन में एक ही मकसद है कि भाई हमें CTET एग्जाम निकालना है, उसके बाद में नेक्स्ट वैकेंसी वाला एग्जाम निकालना है, तो इधर उधर भटकना क्यों है? अपने जीवन के आने वाले तीस चालीस सालों को अगर सही करना है तो क्या ये दो साल, डेढ़ साल या एक साल भयंकर करके तैयारी नहीं कर सकते सीरियस होके? आपको दस दिन में जॉब चाहिए? वो लोग बे, बेवकूफ़ हैं जो अपना राज्य छोड़ के, अपना शहर छोड़ के दूसरे शहरों में आते हैं, दिल्ली में, हैदराबाद में, आपके यहाँ अहमदाबाद में, या आपके जो है कोटा में, दुनिया भर की जगहें हैं। घर छोड़ के एक एक साल, दो दो साल वहां पे कोचिंग कर रहे हैं, दिन के दस दस घंटे पढ़ रहे हैं। अगर दस दिन में या पंद्रह दिन में एग्जाम निकला करते तो ये लोग बेवकूफ़ हैं क्या जो इतनी दूर जा जाके तैयारी करते हैं पूरे पूरे साल भर? समझ में आ रही है कुछ बातें या अभी भी पल्ले नहीं पड़ रही मेरी बात? तो मैं आपको यही कहूंगा कि भैया अभी से तैयारी करो, चाहे थोड़ी थोड़ी करके करो, तभी आपका एग्जाम निकलेगा, तभी कॉन्सेप्ट बनेगा, सारी चीजें। कॉन्सेप्ट समझना बहुत जरूरी होता है, टाइम देना पड़ता है एग्जाम को, टाइम नहीं दोगे वीडियो लंबी हो जाएगी, है ना, काफी ज्यादा। चलिए कोई बात नहीं, फिलहाल मैं आपसे ये कह रहा था कि कल से क्लासेस स्टार्ट कर कर देंगे और टाइमिंग के मैं वीडियो सुबह में बना दूंगा, टाइम आपको पता चल जाएगा। आप रेडी हो जाओ, अगर रेडी हो तो कमेंट में यस लिख देना, अगर कल से क्लास करने के लिए रेडी हो तो आप कमेंट करके मुझे बता देना कि सर हम रेडी हैं, आप क्लास कराओ। नहीं आप कहोगे तो मैं नहीं कराऊंगा, आप बता देना कमेंट करके जो आपको लगेगा। बाकी वीडियो को लाइक शेयर कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो जो भी नए बच्चे हैं, ठीक है। बाकी बातें तो मैं गाइडेंस आपको बीच बीच में क्लासेस में बहुत देता हूँ, तो आपके साथ में हमेशा रहूंगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, टेक केयर।